भारत को आवाहन। ए भारत, तुम मत भूलना कि तुम्हारी स्त्रियों का आदर्श सीता, सावित्री और दमयंती है। मत भूलना कि तुम्हारे उपास्य सर्वत्यागी उमानाथ शंकर हैं। मत भूलना कि तुम्हारा विवाह, धन और तुम्हारा जीवन इंद्रिय सुख के लिए, अपने व्यक्तिगत सुख के लिए नहीं है। मत भूलना कि तुम जन्म से ही माता के बलि स्वरूप रखे गए हो। मत भूलना कि तुम्हारा समाज उस विराट महामाया की छाया मात्र है। तुम मत भूलना कि नीच, अज्ञानी, दरिद्र, चमार और मेहतर तुम्हारा रक्त और तुम्हारे भाई हैं। ए वीर, साहस का आश्रय लो, गर्व से बोलो कि मैं भारतवासी हूं और प्रत्येक भारतवासी मेरा भाई है। बोलो कि अज्ञानी भारतवासी, दरिद्र भारतवासी, ब्राह्मण भारतवासी, चांडाल भारतवासी सब मेरे भाई हैं। तुम भी कटी मात्र वस्त्रावृत होकर गर्व से पुकार कर कहो कि भारतवासी मेरा भाई है, भारतवासी मेरे प्राण हैं, भारत की देव देवियां मेरे ईश्वर हैं, भारत का समाज मेरी शिशु शैया, मेरे यौवन का उपवन और मेरे वार्धक्य की वाराणसी है। भाई, बोलो कि भारत की मिट्टी मेरा स्वर्ग है, भारत के कल्याण में ही मेरा कल्याण है। और रात दिन कहते रहो, हे गौरीनाथ, हे जगदम्बे, मुझे मनुष्यत्व दो। मां, मेरी दुर्बलताओं और कापुरुषता को दूर कर दो, मुझे मनुष्य बनाओ। ए भारत, यही विकट भय का कारण है हम लोगों में पाश्चात्य जातियों की नकल करने की ऐसी इच्छा प्रबल होती जाती है कि भले बुरे का निश्चय अब विचार, बुद्धि, शास्त्र या हिताहित के ज्ञान से नहीं किया जाता। गोरे लोग जिस भाव को और आचार को प्रशंसा करें वही अच्छा है और वे जिसकी निंदा करें वही बुरा। अफसोस, इससे बढ़कर मूर्खता का परिचय और क्या होगा? क्या दूसरों की हाँ में हाँ मिलाकर, दूसरों की ही नकल कर, पर परमुखानपेक्षी होकर इन दासों की दुर्बलता, इस घृणित जघन्य निष्ठुरता से ही तुम बड़े बड़े अधिकार प्राप्त कर सकोगे? क्या इसी लज्जास्पद कापुरुषता से तुम वीर भोग्या स्वाधीनता प्राप्त कर सकोगे? तुम सदा याद रखना कि हमारी सामाजिक प्रथाओं के उद्देश्य ऐसे महान हैं जैसे संसार के किसी और देश की प्रथाओं में नहीं है। मैंने संसार में प्रायः सर्वत्र जाति पाति का भेदभाव देखा है, पर उद्देश्य ऐसा महिमामय नहीं है। अतएव जब जाति भेद का होना अनिवार्य है, तब उसे धन पर खड़ा करने की अपेक्षा पवित्रता और आत्मत्याग के ऊपर खड़ा करना कहीं अच्छा है। ऊंची जातियों को नीची करने, मन माने आहार विहार करने और क्षणिक सुख भोग के लिए अपने अपने वर्णाश्रम धर्म की मर्यादा तोड़ने से इस जाति भेद की समस्या हल नहीं होगी। इसकी मीमांसा तभी होगी जब हम लोगों में से प्रत्येक मनुष्य वेदांती धर्म का आदेश पालन करने लगेगा, जब हर कोई सच्चा धार्मिक होने की चेष्टा करेगा और प्रत्येक व्यक्ति आदर्श ब्राह्मण बन जाएगा।
तुम आर्य हो या अनार्य, ऋषि संतान हो, ब्राह्मण हो या अत्यंत नीच अत्यंत जाति के ही क्यों न हो, इस भारत भूमि के प्रत्येक निवासी के प्रति तुम्हारे पूर्व पुरुषों का दिया हुआ एक महान आदेश है। तुम सबके प्रति बस एक ही आदेश है कि चुपचाप बैठे रहने से काम न होगा, निरंतर उन्नति के लिए चेष्टा करते रहना होगा। ऊंची से ऊंची जाति से लेकर नीचे से नीची जातियों के लोगों को भी ब्राह्मण होने की चेष्टा करनी होगी। आध्यात्मिक साधना संपन्न महात्यागी ब्राह्मण ही हमारे आदर्श हैं। इस ब्राह्मण आदर्श से मेरा क्या मतलब है? आदर्श ब्राह्मणत्व वही है जिसमें संसारिकता एकदम न हो और असली ज्ञान पूर्ण मात्रा में विद्यमान हो। हिंदू जाति का यही आदर्श है। क्या भारत मर जाएगा? तब तो संसार से सारी आध्यात्मिकता का समूल नाश हो जाएगा, सारे सदाचार पूर्ण आदर्श जीवन का विनाश हो जाएगा, धर्मों के प्रति सारी मधुर सहानुभूति नष्ट हो जाएगी, सारी भावुकता का भी लोप हो जाएगा और उसके स्थान में काम रूपी देव और विलासिता रूपी देवी राज्य करेगी। धन उनका पुरोहित होगा। प्रताड़ना, पाश्विक बल और प्रतिद्वंदिता ये ही उनकी पूजा पद्धति होगी और मानवात्मा उनकी बलि सामग्री हो जाएगी। ऐसी दुर्घटना कभी नहीं हो सकती। क्रिया शक्ति की अपेक्षा सहन शक्ति कई गुनी बड़ी होती है। प्रेम का बल घृणा के बल की अपेक्षा अनंत गुना अधिक है। भारत का उत्थान होगा, पर वह जड़ की शक्ति से नहीं वरन आत्मा की शक्ति के द्वारा। वह उत्थान विनाश की ध्वजा लेकर नहीं वरन शांति और प्रेम की ध्वजा से, सन्यासियों के वेश से, धन की शक्ति से नहीं बल्कि भिक्षा पात्र की शक्ति से संपादित होगा। अपने अंतःस्थित ब्रह्म को जगाओ, जो तुम्हें क्षुधा, तृष्णा, शीत, उष्ण सहन करने में समर्थ बना देगा। विलासपूर्ण भवनों में बैठे बैठे जीवन की सभी सुख सामग्री से घिरे रहना और धर्म की थोड़ी सी चर्चा कर लेना अन्य देशों में भले ही शोभा दे, पर भारत को तो स्वभावतः सत्य की इससे कहीं अधिक पहचान है। वह तो प्रकृति से ही अधिक सत्य प्रेमी है। वह कपट वेश को अपनी अंतःशक्ति से ही ताड़ जाता है। तुम लोग त्याग करो, महान बनो। कोई भी बड़ा कार्य बिना त्याग के नहीं किया जा सकता। अपने आरामों का, अपने सुख का, अपने नाम यश और पदों का, इतना ही नहीं अपने जीवन तक का त्याग करो और मनुष्य रूपी श्रृंखला से ऐसा पुल बनाओ जिस पुल पर से करोड़ों लोग इस संसार सागर को पार कर जाएं। समस्त मंगलकारी शक्तियों को एकत्रित करो। किस ध्वजा के नीचे तुम अग्रसर हो रहे हो इसकी परवाह मत करो। तुम्हारी ध्वजा का रंग हरा, नीला या लाल कुछ भी हो उसकी चिंता मत करो, बल्कि सभी रंगों को एक में मिला दो और उससे उस अत्यंत उज्जवल श्वेत रंग का निर्माण करो जो कि प्रेम का रंग है।
हमें तो कर्म ही करना है, फल अपने आप होता रहेगा। यदि कोई सामाजिक बंधन तुम्हारे ईश्वर प्राप्ति के मार्ग में बाधक है तो आत्मशक्ति के सामने अपने आप वह टूट जाएगा। भविष्य मुझे दिखता नहीं और मैं उसे देखने की चिंता भी नहीं करता, परंतु अपने सामने यह एक सजीव दृश्य तो मैं अवश्य देख रहा हूं कि हमारी यह प्राचीन माता पुनः एक बार जागृत होकर अपने सिंहासन पर नवयौवन पूर्ण और पूर्व की अपेक्षा अधिक महामहिमान्वित होकर विराजी है। शांति और आशीर्वाद के वचनों के साथ सारे संसार में उसके नाम की घोषणा कर दो। ए मेरे भावी सुधारकों, मेरे भावी देशभक्तों, तुम अनुभव करो। क्या तुम अनुभव करते हो? क्या तुम हृदय से अनुभव करते हो कि देव और ऋषियों की करोड़ों संतानें आज पशु तुल्य हो गई है? क्या तुम हृदय से अनुभव करते हो कि लाखों आदमी आज भूखों मर रहे हैं और लाखों लोग शताब्दियों से इसी भांति भूखों मरते आए हैं? क्या तुम अनुभव करते हो कि अज्ञान के काले बादल ने सारे भारत को ढक लिया है? क्या तुम यह सब सोचकर बेचैन हो जाते हो? क्या इस भावना ने तुमको निद्राहीन कर दिया है? क्या यह भावना तुम्हारे रक्त के साथ मिलकर तुम्हारी धमनियों में बहती है? क्या वह तुम्हारे हृदय के स्पंदन से मिल गई है? क्या उसने तुम्हें पागल सा बना दिया है? क्या देश की दुर्दशा की चिंता तुम्हारे ध्यान का एकमात्र विषय बन बैठी है? और क्या इस चिंता में विभोर हो जाने से तुम अपने नाम, यश, कुल, पुत्र, कलत्र, धन, संपत्ति, यहां तक कि अपने शरीर की भी सुध बिसर गए हो? क्या तुमने ऐसा किया है? यदि हां, तो जानो कि तुमने देशभक्त होने की पहली सीढ़ी पर पैर रखा है। हां, केवल पहली ही सीढ़ी पर।